हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप अपने वीडियो में कुछ इस तरह का ऑयल पेंट इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो capcut में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को हम एडिट करने वाले हैं capcut ऐप में। सो मेक श्योर कि आपके पास एक capcut ऐप हो। अगर आपके पास एक capcut ऐप नहीं है देन इसे आप डाउनलोड कर लेना गूगल वगैरह से। मैं यहाँ पे डिटेल में आपको नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि यूट्यूब का कुछ रूल्स हैं जिन्हें मुझे फॉलो करना होता है, ठीक है। एंड capcut को यूज़ करने के लिए आपको किसी वीपीएन की ज़रूरत पड़ेगी। तो गूगल प्ले स्टोर में आपको बहुत सारे वीपीएन मिलते हैं, वहाँ से कोई एक इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद उस वीपीएन को ओपन कर लेना। देन कनेक्ट का आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करके वीपीएन से आपको कनेक्ट हो जाना है, ठीक है। तीन चार सेकंड में ये कनेक्ट कर देते हैं, जिससे कि आप यहाँ देख पा रहे हो। तो वीपीएन से सबसे पहले आपको कनेक्ट हो जाना है। उसके बाद आपको अपना capcut को ओपन करना है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना वीडियो को सेलेक्ट करना है जिसे आप एडिट करना चाहते हो। लाइक मैं इसे एडिट करना चाहता हूँ तो इसे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। उसके बाद क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है। आपका वीडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। एंड मैं इसे प्ले करके दिखाऊँ तो आप देख सकते हो बिल्कुल एक नॉर्मल सी वीडियो है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कैसे आप इसमें ऑयल पेंट इफेक्ट ऐड कर सकते हो। तो इफेक्ट ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे इफेक्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे देन आपको तीन ऑप्शन से देखने को मिलेंगे। तो अब आपको यहाँ पे वीडियो इफेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। देन आपके सामने काफ़ी सारे इफेक्ट वगैरह आ जाएगा जिससे कि आप यहाँ देख सकते हो। तो आपको सिंपली से इस लेंस वाले कैटेगरी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे देन आपको यहाँ पे एक एच डी आर इफेक्ट मिल जाएगा, लाइक आप देख पा रहे हो। तो इस इफेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस इफेक्ट के ऊपर क्लिक करोगे, मतलब कि सेलेक्ट करोगे, आपके वीडियो के ऊपर ऑयल पेंट इफेक्ट अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो। मैं इसे आपको डन करके दिखा देता हूँ, आपको भी डन कर देना है। ये बिफोर की हमारी वीडियो और यहाँ पे इफेक्ट अप्लाई करने के बाद आप देख पा रहे हो जो ये ऑयल पेंट इफेक्ट है वो हमारे वीडियो के ऊपर अप्लाई हो गया है, ठीक है। बट ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसे आपको थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह करके कस्टमाइज़ करके इसे आपको और बेहतर बनाना होगा। कैसे किया जाता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप इस इफेक्ट के ऊपर क्लिक करना, यहाँ पे क्लिक करोगे देन आपको एक एडजस्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करोगे देन स्टार्टिंग में आपको साइज, अमाउंट, इंटेंसिटी, ये तीन ऑप्शंस मिलेंगे। इन तीनों की मदद से आप सेम काम कर सकते हो। मतलब कि अगर आप इन तीनों में से किसी को डिक्रीज़ करोगे तो ये जो इफेक्ट है वो डिक्रीज हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो। इंक्रीज करोगे तो इंक्रीज हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो।
ठीक है, तो जितना आपके वीडियो के ऊपर सूटेबल होता है उतना आप यहाँ से इंक्रीज़ कर लेना। लाइक इसे भी हम यहाँ कम कर दे रहे हैं तो इफेक्ट गायब हो जा रहा है, ज़्यादा कर रहे हैं तो इफेक्ट आ जा रहा है। सो जितना वीडियो के ऊपर सूटेबल लगता है उतना आपको यहाँ पे रख लेना है। मैं अपने वीडियो के अकॉर्डिंग रख रहा हूँ, आप अपने वीडियो के अकॉर्डिंग यहाँ पे एडजस्ट कर लेना। सेम चीज़ इसमें भी है, इंटेंसिटी में भी कम कर रहे हैं तो कम हो गया, ज़्यादा कर रहे हैं तो इफेक्ट सही से ऐड हो गया, आप देख सकते हो। ठीक है, तो इन तीनों की मदद से आप यहाँ पे इफेक्ट कितना ऐड करना चाहते हो वो डिसाइड कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है, फिर एक फ़िल्टर का ऑप्शन दिखेगा। अब इस फ़िल्टर की मदद से जस्ट आप यहाँ पे ये फ़िल्टर को रख सकते हो या फिर नहीं रख सकते हो। मैं सजेस्ट करूँगा कि इस फ़िल्टर को आप यहाँ पे रखना, क्योंकि इस फ़िल्टर को रखने से ना आप देख सकते हो वीडियो का कलर ग्रेडिंग काफ़ी अच्छा हो जाता है, जिसके कारण वीडियो देखने में काफ़ी सही लगता है, आप देख सकते हो। ठीक है, नहीं रखने से ऐसा और रखने से ऐसा, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इसलिए आपको ये फ़िल्टर रख लेना है। थोड़ा ही अगर आपको अच्छा लगता है तो थोड़ा ही रखो, जितना आपकी वीडियो के ऊपर सूटेबल होता है उतना आप यहाँ से रख लेना। ठीक है, देन उसके बाद आपको यहाँ पे एक ग्लो का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप देख सकते हो। इस ग्लो की मदद से बेसिकली आप अपने वीडियो में एक्स्ट्रा ग्लो ऐड कर पाओगे। लाइक आप देख पा रहे हो इसमें ऑयल पेंट का इसका कोई मतलब नहीं है, बट अगर आपको अपने वीडियो में थोड़ा एक्स्ट्रा ग्लो चाहिए देन इसे आप यहाँ पे थर्टी के आसपास रखना। मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि इसे आप कम से कम ट्वेंटी से थर्टी के बीच में रख देना एक अच्छा रिजल्ट पाने के लिए। ठीक है, आप देख सकते हो इसे मैं यहाँ पे थर्टी के आसपास रख दे रहा हूँ, काफ़ी सही लग रहा है। उसके बाद आपको एक रेंज का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसे अगर आप इंक्रीज़ करोगे तो वाइट ज़्यादा हो जाएगा, डिक्रीज़ करोगे तो नॉर्मल हो जाएगा। तो इसे आपको यहाँ पे थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है। ठीक है, आप अपने वीडियो के अकॉर्डिंग देख भी सकते हो कितना इंक्रीज़ करने पे अच्छा लगता है। मेरे वीडियो पे इतना सही लग रहा है तो मैं इतना रख लेता हूँ। ठीक है, एंड यहाँ पे मैं अमाउंट को थोड़ा सा इंक्रीज़ करना चाहूँगा तो मैं इंक्रीज़ कर लेता हूँ, फिर डन कर देना है। ठीक है, तो अब आप यहाँ देख सकते हो ये हमारी नॉर्मल सी वीडियो जैसे कि आप देख पा रहे हो, और ये इफेक्ट अप्लाई करने के बाद ऑयल पेंट इफेक्ट यहाँ ऐड हो गया, जैसे कि आप देख सकते हो। ठीक है, देख पा रहे हो ये हमारा बिफोर का वीडियो और ये आफ्टर की वीडियो। अब इस इफेक्ट को हमें पूरा वीडियो के ऊपर अप्लाई करना है, क्योंकि हम वीडियो में किसी एक पार्ट में तो ऑयल पेंट इफेक्ट अप्लाई नहीं करेंगे, पूरा में करेंगे। तो यहाँ से जस्ट इसे पूरा में आप अप्लाई कर देना। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे बैक कर देना है एंड एडिटिंग हो गई, आप जैसे कि देख सकते हो। ठीक है, तो एडिटिंग हो जाने के बाद आप इसे अपने डिवाइस में सेव कर लेना। सो सेव करने के लिए थाउजेंड एटी के ऊपर क्लिक करना है, फिर इन सभी को बिल्कुल मैक्सिमम कर देना, उसके बाद सेव के ऊपर क्लिक करना है, मतलब कि सेव टू डिवाइस के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दो, आपके डिवाइस में सेव हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से करके बहुत ही सिंपल सा स्टेप को फॉलो करके आप अपने वीडियो के ऊपर ऑयल पेंट इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो। आई होप आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।